नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope अच्छे होंगे। तो आज एक portfolio review कर लेते हैं। तो रिव्यू करने से पहले बता दूं कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए वीडियो को। आपका एक लाइक मेरा हेल्प कर देता है वीडियो को और, और लोगों तक पहुंचाने में। तो आज का वीडियो का लाइक रखते हैं ट्वेंटी प्लस, तो बीस से ऊपर जाएगा तो मुझे थोड़ा अच्छा लगेगा और मोटिवेशन भी मिल जाएगा और मैं ऐसे ही portfolio review videos और भी लाऊंगा। तो जल्दी से शुरू करते हैं आज का portfolio review. तो आज के portfolio review अशोक कुमार अशोक शर्मा जी का है। तो ये बोल रहे हैं कि प्लीज़ रिव्यू my portfolio. देखिए, portfolio review करने से पहले, पहले मैं दो चीज़ बताना चाहूँगा। तो ये मैं पहले, पहले भी वीडियो में बताया हूँ दो चीज़, ठीक है। एक है आपका टाइम होराइजन। टाइम होराइजन कित, कितना है आपका वो बता दीजिए आपके portfolio शेयर करने के वक्त, ठीक है। टाइम होराइजन मान लीजिए टेन ईयर्स है, फिफ्टीन है, या फिर पाँच साल है, या फिर दो साल है, जितना भी है बता दीजिए, आसानी रहता है। और, और कैसा टाइप के इन्वेस्टर है आप, अपना रिस्क प्रोफाइलिंग कीजिए और कैसा टाइप के इन्वेस्टर है जानिए, खुद से पूछिए। आप एग्रेसिव इन्वेस्टर है या फिर मॉडरेट इन्वेस्टर है या फिर एकदम ही न्यू इन्वेस्टर है, कुछ पता, आता पता नहीं है अभी तक Mutual Fund में, कैसा टाइप इन्वेस्टर है ये भी बता दीजिए मुझे, ठीक है। तो आसानी रहता है। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अशोक जी का कमेंट आया है, तो इनका पोर्टफोलियो में है Nippon India large cap fund, ठीक है, H D F C flexi cap fund, Groww Nifty total, Nifty total market index fund, अच्छा, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड और क्वांट का स्मॉल कैप फंड। तो इन निप्पॉन में है पाँच हज़ार, H D F C flexi में है दो हज़ार, ग्रो निफ्टी में है दो हज़ार, पराग पारिख में है दो हज़ार, क्वांट स्मॉल के एक हज़ार, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ट्वेल्व के का एस आई पी चल रहा है इनका, ठीक है। तो मुझे जैसे मोटा मोटा देख के लग रहा है आपका पोर्टफोलियो, आप एक कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है, ठीक है। कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है क्योंकि आपका large cap, large cap companies में कितना पैसा जा रहा है, ला, लार्ज कैप फंड्स में पाँच हज़ार, फ्लेक्सी कैप लार्ज कैप ही कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि सत्तर परसेंट फ्लेक्सी कैप का लार्ज कैप में लगा हुआ रहता है। तो पाँच हज़ार, सात हज़ार, पराग पारिख ये भी फ्लेक्सी कैप है नौ हज़ार, तो नौ हज़ार रुपये आपका, नाइन थाउजेंड रुपीज़ आपका मोटा मोटा चला गया लार्ज कैप में, ठीक है। और ग्रो निफ्टी टोटल, ये मैं एक ये बहुत ही कंजर्वेटिव पोर्टफोलियो बोलूँगा, यहाँ पर ज़्यादा रिटर्न्स के का आशा मत कीजिए यहाँ से, ठीक है। रिटर्न्स बहुत ही कम आएगा यहाँ पे। दो बात है क्योंकि मैं बता रहा हूँ क्यों। एक तो है आपका large, large cap oriented fund है, ठीक है, नाइन थाउजेंड मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आप लार्ज कैप में डाल रहे हैं पैसा। पैसा बनता है जब आप मिड कैप और स्मॉल कैप में लगाना चाहते हैं तो तभी पैसा बनेगा। लार्ज कैप एक स्टेबिलिटी के लिए रहता है अपने पोर्टफोलियो में।
कि कुछ परसेंटेज हम लोग लार्ज कैप में रखते हैं, मान लीजिए थर्टी परसेंट लार्ज कैप में रखते हैं कि हमारा स्टेबिलिटी रहे अप, अपने पोर्टफोलियो में, बाकी हम लोग मिड कैप और स्मॉल कैप में रखेंगे ताकि मेरा रिटर्न्स बढ़ जाए। वैसा अभी पिछले ज़माने में मतलब आगे पहले लोग क्या बोलते थे कि कुछ पैसा डेट में रखिए रखिए, कुछ पैसा गोल्ड में रखिए, थोड़ा बहुत इक्विटी में रखिए, इक्विटी में भी मैक्सिमम चंक रखिए लार्ज कैप में, थोड़ा रखिए मिड कैप में और बहुत ही कम कम रखिए स्मॉल कैप में, ठीक है। लेकिन ये अभी ज़माना गया इसका, ये ये इक्वेशन अभी अभी लागू नहीं होता है। लागू है अभी इक्विटी में डालिए, आपका पैसा अगर बनाना है, रिटर्न्स अगर चाहिए आपको, ठीक है, तो इक्विटी में रिटर्न्स बनेंगे और इक्विटी में भी मिड और स्मॉल कैप में बनेंगे आपका, आपके रिटर्न्स। लार्ज कैप रहता है only for stability of the portfolio. तो मार्केट क्रैश कर जाए तो मान लीजिए यहाँ यहाँ पर लगा हुआ है सिक्सटी परसेंट पैसा, मिड और स्मॉल लगा के चालीस परसेंट आपका फिर भी रहेगा या तीस परसेंट फिर भी रहेगा आपका, उसको पुश देने के लिए नीचे से, इसीलिए लार्ज कैप रखते हैं। बट आपका मैक्सिमम अमाउंट बारह हज़ार में से आपका नौ हज़ार रुपये लार्ज कैप में लग गया है, ठीक है। और ऊपर से आप लेके रखे हैं ग्रो का निफ्टी टोटल मार्केट इंडेक्स, जो कि एक नया फंड है, सितंबर 23 में रिलीज हुआ था, चार छः महीना हुआ है बस, सिक्स मंथ्स का डेटा है इसका बस। और क्या ही बात करूं मैं, अभी इरेज करके फिर बताता हूँ, रुकिए। हाँ, तो यहाँ यहाँ ये लार्ज कैप हो गया, ये लार्ज कैप हो, ये लार्ज कैप हो गया, ये लार्ज कैप हो, तीन लार्ज लार्ज कैप वाला फंड्स है। ग्रो का जो निफ्टी टोटल इंडेक्स फंड है, ये नया फंड है, सितंबर 23 में रिलीज हुआ था, लॉन्च हुआ था फंड, ठीक है। इसमें साढ़े सात सौ कंपनीज आते हैं, सेवन फिफ्टी कंपनी, सोच रहे हैं कितना ज़्यादा कंपनीज में पैसा डाल रहे हैं आप, मतलब रिटर्न्स, मतलब सारे इंडेक्स का रिटर्न्स मिल रहा है आपको, मतलब इतना इतना सारे कंपनीज में आपको डाइवर्सिफाई हो जाएगा पैसा, तो कोई कंसंट्रेशन नहीं रहेगा, पैसा बनता है कंसंट्रेशन में। इतना सारे कंपनीज में आप, आप पैसा लगाएंगे तो मान लीजिए एक ही दो तीन कंपनीज ऊपर का दो तीन कंपनीज बहुत ही अच्छा रैली दिया तो आपका इंडेक्स, आपके जो फंड है वहां पर शो ही नहीं करेगा, क्योंकि साढ़े सात सौ कंपनी में आपका सौ रुपये मान लीजिए लगा रहे हैं आप, तो सौ रुपये में डिवाइड करके इसमें एक एक रुपये, इसमें जीरो पॉइंट फाइव रुपीज़, इस इसमें वन वन पॉइंट टू रुपीज़, मतलब ऐसे करते मतलब ज़्यादा पैसा किसी में लग लग ही नहीं रहा है। तो टोटल इंडेक्स फंड तो एटलीस्ट रिटर्न्स के मामले में बेकार है, एकदम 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 नेगेटिव है टोटल रिटर्न इंडेक्स फंड। अगर आपका आपका लक्ष्य है ओनली टू मतलब stable stability of of your wealth, अगर आपका कोई प्लान नहीं है कि वेल्थ को इंक्रीज करना है, मैं मुझे अपना वेल्थ मिल चुका है ऑलरेडी, मैं ज़्यादा इंक्रीज करना नहीं चाहता हूँ, मुझे एक स्टेबिलिटी चाहिए और उस स्टेबिलिटी के बाद भी थोड़ा थोड़ा रिटर्न्स मिल जाए, दस परसेंट से बारह परसेंट तक रिटर्न मिल जाए तो मैं खुश हूँ। तो ये फंड, ये पोर्टफोलियो सही है। अगर आपको रिटर्न्स बनाना है, पैसा बनाना है, ठीक है, पैसा बोलता है भाई, पैसा, अगर पैसा बनाना है आपको यहाँ से तो इस इस फंड से निकलिए आप, एकदम बेकार फंड है। टोटल मार्केट इंडेक्स फंड कभी नहीं लेना चाहिए। वो ऊपर से ही इसका कोई डेटा भी नहीं है, सितंबर छः महीने ही हुआ है इसका। H D F C flexi cap, Parag Parikh flexi cap, दोनों फ्लेक, दो फ्लेक्सी कैप लेने का कोई मतलब नहीं बनता है एक ही, एक ही पोर्टफोलियो में। आ, एक से आप निकल सकते हैं, आप जरूर निकलिए एक से, ठीक है। आप फ्लेक्सी कैप में एक से ज़रूर निकल सकता है। मेरा सजेशन हो पराग पारिख को रख दीजिए, एच डी एफ सी यहाँ से निकल जाइए, इसका ज़रूरत नहीं है। क्वांट स्मॉल कैप में आपका थोड़ा एलोकेशन बढ़ाइए आप, हज़ार रुपये बहुत कम लगा रहे हैं इस पर, इसको दो हज़ार कर दीजिए, ठीक है, इसको दो हज़ार कीजिए। Nippon India large cap, large cap जो, जो है 90% large cap, 90% large cap index को बीट नहीं कर पाता है, अपने इंडेक्स जो है इंडेक्स को भी बीट नहीं कर पाता है। मैं इसके जगह सजेस्ट कर, अगर आपको एक लार्ज, लार्ज ही देखना है, मतलब लार्ज कंपनीज में डालना है पैसा, इंडेक्स फंड में लगाइए। इंडेक्स फंड मतलब UTI index fund, Nifty fifty index fund अच्छा फंड है एक, ICICI Nifty fifty index fund, HDFC Nifty fifty index fund, इन तीनों में से आप किसी में भी चूज कर सकते हैं पैसा। लार्ज कैप में मत लगाइए पैसा, क्योंकि 90% large cap fund beat नहीं कर, फालतू का एक्सपेंस रेशियो देंगे आप यहाँ पर, एक्सपेंस रेशियो दे देने का कोई, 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 कोई भी मतलब नहीं बनता है। इससे निकल के इंडेक्स फंड लीजिए, एच डी एफ सी से निकल जाइए, कोई मतलब नहीं है फ्लेक्सी कैप, पराग पारिख में रखे रहिए। ग्रो से निकल जाइए, मतलब नहीं बनता है। क्वांट स्मॉल कैप में पैसा बढ़ाइए, increase money on quant small cap, ठीक है। तो आपका मोटा मोटा रह गया यहाँ पर, पहला एक हो गया इंडेक्स फंड, ठीक है, दूसरा हो गया पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड, तीसरा हो गया आप एक मिड कैप ले सकते हैं आप, ठीक है, एक मिड कैप ले सकते हैं, यहाँ पर आपका मिड कैप नहीं है, मिड कैप ले सकते हैं। और चार हो गया आपका क्वांट का स्मॉल कैप। एक मिड कैप मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ, एच डी एफ सी का मिड कैप है, एच डी एफ सी का मिड कैप अपॉर्चुनिटीज है, अपॉर्चुनिटी डायरेक्ट ग्रोथ, आप हर एक प्लान डायरेक्ट ग्रोथ ही लेना, रेगुलर मत लेना। तो ये चार आपका एक अच्छा पोर्टफोलियो बन सकता है। एक मान लीजिए इंडेक्स, एक है पराग पारिख फ्लेक्सी, एक मान लीजिए मिड कैप और एक मान लीजिए क्वांट का स्मॉल कैप जो ऑलरेडी आप रखे हुए हैं, ठीक है। एलोकेशन थोड़ा सा स्मॉल कैप में और मिड कैप में बढ़ाइए, और इंडेक्स फंड और यहाँ पर मान, मान लीजिए यहाँ पे ये दोनों फंड में 50-50% कर दीजिए और इन दो, दोनों फंड में 50-50% कर दीजिए, आपका बेहतरीन पोर्टफोलियो बन जाएगा। तो गाइस अभी एंड करते हैं यहाँ पर वीडियो। आप पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। लाइक का टारगेट जैसे मैं बताया 20 प्लस टारगेट है, प्लीज़ लाइक कर दीजिए ताकि मैं और भी नया नया वीडियोस ऐसे पोर्टफोलियो रिव्यू कर सकूँ। Thank you so much.